Hi everyone, once again welcome back to my channel. तो आज का वीडियो बहुत ज़्यादा आप लोगों को पसंद आने वाला है क्योंकि ये है एक रिक्वेस्टेड वीडियो। काफ़ी सारी रिक्वेस्ट आ रही थी कि जो जाटकी पे जो नया लहंगा आया है एंड साड़ी आई है दीदी उसका रिव्यू करो। तो फाइनली आप लोगों की रिक्वेस्ट पे मैं लेके आई हूँ वो ही लहंगा, साड़ी एंड उसके अलावा और भी जो न्यू कलेक्शन आया है उन सब का रिव्यू। तो फाइनली I hope आपको पसंद आएगा। एंड गाइज Zatki जो है एक एथनिक वेयर की वेबसाइट है, यहाँ से आप एथनिक वेयर परचेज कर सकते हैं इन अफोर्डेबल प्राइस। Zatki का रिव्यू फर्स्ट टाइम अपने चैनल पे शेयर कर रही हूँ, देखते हैं कि कलेक्शन कैसा निकलता है। एक तो लहंगा मैंने खोल के भी देख लिया है, बहुत पसंद आया, बहुत बहुत अमेजिंग क्वालिटी है। तो चलिए फटाफट से वीडियो स्टार्ट करते हैं। एंड इनकी सेवन डेज़ की इजी रिटर्न पॉलिसी होती है, आप रिटर्न कर सकते हैं और सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां से आप इन्हें परचेज कर सकते हैं। बहुत लेटेस्ट कलेक्शन है इन अफोर्डेबल प्राइस। और मेरे चैनल पर चल रहा है Giveaway, अगर आपने पार्टिसिपेट नहीं किया है तो जल्दी से जाके पार्टिसिपेट कीजिए। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले ये जो मैंने साड़ी पहनी हुई है ये बहुत ही सुंदर मोनोनेट की साड़ी है, ब्लैक कलर की, फुल एम्ब्रॉयडर्ड। ये मैंने मीशो से परचेज की है, ऑलरेडी मेरे चैनल पर इसका वीडियो है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी वीडियो का, आप वहां से जाके उन्हें देख सकते हैं। Earrings मैंने परचेस किए हैं, इंस्टाग्राम के एक स्टोर है आभूषण स्टोर, वहां से मैंने परचेस किए। बहुत सारी ज्वेलरी, क्वालिटी बहुत अच्छी है। इस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहां से आप परचेस कर सकते हैं। तो चलिए without any late video start करते हैं। तो फर्स्ट वाला लहंगा जो मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये ऐसी पैकेजिंग में नहीं आया था, बहुत अच्छे से पैक होके आया था, रैप होके आया था। लेकिन जब मुझे कल कल मिला था इवनिंग में, तो मैंने उसी टाइम खोल के देख लिया। और एक बार जब खुल जाते हैं लहंगे तो मेरे से तो कभी बंद नहीं होते, क्योंकि इनका जो can can है, कैनवास लगा होता है, इतना होता है ना कि मतलब ये अच्छे से रैप होके आते हैं वहाँ से, लेकिन एक बार खोलने के बाद बंद नहीं हो सकते। तो ये जो लहंगा था इसका मैं काफ़ी टाइम से वेट कर रही थी, अब फाइनली मैंने जब मंगा लिया है तो इतना सुंदर लगा, इतना सुंदर कि आ, अब तक के जितने भी लहंगे शेयर किए हैं उसमें हाईली रिकमेंड करती हूँ, सबसे सुंदर ये वाला लहंगा है। तो सबसे पहले मैं आपको इसका लहंगा बताऊंगी जो कि बहुत ज़्यादा सुंदर है, जिसका सभी लोगों को इंतज़ार भी था कि ये वाला लहंगा कैसा है। और मे बी शायद इसका रिव्यू अभी तक किसी ने अभी तक चैनल पे शेयर भी नहीं किया है, ये फर्स्ट टाइम मेरा ही रिव्यू है। तरीके का आपको ये बहुत ही सुंदर मल्टी कलर का लहंगा मिलने वाला है। I hope आपको कैमरे में कैप्चर हो रहा हो ये वाला लहंगा। मैं तो उठा भी नहीं पा रही हूँ, इतना ज़्यादा हैवी है ये वाला लहंगा। तो ऊपर ही आपको बेज कलर का लहंगा मिल जाएगा। हाँ, यहाँ से आपको वेस्ट बता देती हूँ पहले। ये जो है इस पर फॉयल मिरर का काम किया हुआ है पूरा। ये आपको फिर नीचे ऐसा वाला डिज़ाइन मिल जाता है। फिर नीचे जाते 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 इस तरीके का आपको ये मल्टी कलर का लहंगा मिलेगा। I hope आपको वीडियो में दिख रहा होगा कितना प्यारा लहंगा है, कितना खूबसूरत है। नहीं दिख रहा होगा, साइड में क्लिप ऐड करूँगी कि किस तरीके का ही लहंगा मिलेगा। मेरे हाथों से ही नहीं उठ रहा, इतना हैवी है। पास से दिखाती हूँ आपको, इस तरीके का आपको इसमें वर्क देखने को मिल जाएगा। काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत है। अगर मैं वेस्ट की बात करती हूँ, ये अप टू 44 है, यानी कि डबल एक्सेल साइज़ में भी आपके आराम से आ जाएगा ये वाला लहंगा। एंड इसका फ्लेयर जो है थ्री मीटर का इन्होंने फ्लेयर दिया है, जो कि काफ़ी हैवी है। थ्री मीटर नहीं, साढ़े थ्री, हाँ, साढ़े तीन मीटर का इसका फ्लेयर है, जो कि काफ़ी हैवी है। पूरे पे आपको इस तरीके का काम देखने को मिल जाएगा। अब ये पूरा काम है जो इन्होंने प्रिंट नहीं किया हुआ है, ये पूरी एम्ब्रॉयडरी है कलरफुल थ्रेड से। इस तरीके की आपको एम्ब्रॉयडरी मिल जाएगी कलरफुल थ्रेड से। पूरा जो है सिक्वेंस लगाए हुए हैं इसमें, प्लस इसमें जरी का काम भी किया हुआ है, एम्ब्रॉयडरी भी की हुई है, सीक्वेंस भी लगाए हुए हैं। एंड इस तरीके का आपको ये नीचे बॉर्डर देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये पिंक कलर का बॉर्डर है और इस पर भी जो है फॉइल वाला काम किया हुआ है। आप लहंगा देखो पहले, कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल लहंगा है, इन अफोर्डेबल प्राइस, प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत अच्छा है। दूसरी चीज़ है, इंगेजमेंट है आपकी, हल्दी फंक्शन है, मेहंदी फंक्शन है, मैं तो कहती हूँ सारे फंक्शन है, उसमें किसी में भी ये चल जाएगा। मल्टी कलर का लहंगा है, मैंने ट्राई किया है पूरा आपको दिखाने का, I hope आपको दिख भी गया होगा। अंदर की साइड इन्होंने ये लेयर दी है, ये can can लगाई हुई है, ये कैनवास लगाया हुआ है, तो आपको कुछ भी लगवाने की ज़रूरत नहीं है। फ्लेयर बहुत अच्छा है, बस लाओ और पहनो। पूरा आपको ये नेट का, बटरफ्लाई नेट का लहंगा मिल जाएगा। लेंथ बहुत अच्छी है, जिनकी हाइट फाइव सेवन फाइव एट भी है, वहाँ तक भी आपके आराम से आ जाएगा। ठीक है, तो आपको ये लहंगा मिलने वाला है। मैं बहुत ज़्यादा थक गई इसको उठा के। एंड इसका जो ब्लाउज़ है येलो कलर का मिल जाएगा। पे इन्होंने फॉइल का काम किया हुआ है, वही फॉइल जो पेपर होते हैं वो लगाए हुए हैं। ये आपको इसमें फ्रंट साइड मिल जाएगा। ये इन्होंने स्लीव्स के लिए इन्होंने बॉर्डर दिया हुआ है। ब्लाउज़ भी काफ़ी अच्छा बनेगा स्टिच करवाने के बाद। और जो ब्लाउज़ है एटी या नाइन्टी सेंटीमीटर का है, जो कि आपके एक्सल डबल एक्सल साइज़ में आराम से आ जाएगा। और ये अटैच मिलेगा आपको दुपट्टे में। और दुपट्टा तो बहुत प्रिटी है, मतलब जितना भी शेड इसमें दिए हुए हैं ना इस वाले लहंगे में, तो सभी शेड को मिक्स करके बिल्कुल शेडेड वाला <laughs> दुपट्टा है। इस तरीके का आपको बहुत ही सुंदर सा दुपट्टा मिल जाएगा। इसमें आपको येलो शेड भी मिलेगा, आप देखो पहले ध्यान से, ऊपर बेज है, फिर यहाँ पे आपको पिंक मिलेगा, फिर यहाँ पे ऑरेंज मिलेगा, फिर नीचे आपको येलो मिल जाएगा। चार शेड में आपको ये दुपट्टा मिलेगा। पूरा बहुत अमेजिंग दुपट्टा है। पूरे पे आपको इस तरीके का बॉर्डर देखने को मिल जाएगा। एंड यहाँ पे इन्होंने बीच बीच में इसमें स्टोन लगाए हुए हैं, इस तरीके के स्टोन लगाए हुए हैं कहीं कहीं। क्वालिटी आप देख सकते हो बहुत अच्छी है, चौड़ाई आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी है, इतनी इतनी अच्छी है। एंड जो दुपट्टा है सवा दो मीटर का है, जो कि बहुत ही अच्छा है। लेंथ काफ़ी अच्छी है, एक कलरफुल दुपट्टा है, तो सभी चीज़ों के साथ अच्छे से मैच हो जाएगा और भी सूट वगैरह के साथ कैरी कर सकते हो और लहंगों के साथ भी। अब जो नेक्स्ट आउटफिट मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, मैं लहंगे का ही रिव्यू करने वाली थी ओनली जाटकी से, लेकिन जब जाटकी पे मैंने साड़ियाँ देखी एक बार खोल के, तो मुझे ये वाली साड़ी बहुत पसंद आई और मुझे रहा नहीं गया इस वाली साड़ी को लिए बिना। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं ब्लाउज से। साइड में इमेज दूंगी कि कैसा ब्लाउज स्टिच करवाना है।
एज इट इज़ जैसी पिक्चर में साड़ी मिली थी, दिखी थी मुझे, वैसे की वैसे मिली है, इतना सा भी ऊपर नीचे नहीं हुआ, यहाँ तक कि कलर और शेड का भी नहीं। तो सबसे पहले ब्लाउज़ दिखाती हूँ आपको। ये बेबी पिंक कलर में आपको ब्लाउज़ मिलेगा पूरा। ये पॉम पॉम इन्होंने दिए हुए हैं, जो कि आप देखना साइड में इमेज में कि बैक साइड में आएंगे आपके, तो उसके लिए इन्होंने ये लेस दी हुई है। फिर यहाँ पे इन्होंने पूरे सीक्वेंस वाला ब्लाउज़ के लिए पूरा फैब्रिक दिया हुआ है। ये आपके फ्रंट में आ जाएगा, ये आपके बैक में आ जाएगा और स्लीव्स में आ जाएगा, मतलब उस तरीके से पूरा फैब्रिक दिया हुआ है। सीक्वेंस आप देख सकते हो, सिल्वर सीक्वेंस लगाए हुए हैं, बिल्कुल पास पास लगाए हुए हैं और क्वालिटी कितनी अच्छी है, बिल्कुल नीटली ये लगाए हुए हैं। मलाई सिल्क का आपको ये फैब्रिक मिलेगा, ऐसा मेंशन है वेबसाइट पे। मुझे सिल्क ही पता है, मलाई सिल्क क्या होता है मुझे पता नहीं है, लेकिन ऐसा मेंशन है। एंड ये आपको इसमें टैसल्स दिए गए हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत है। गोटे पत्ती के टैसल्स है, गोटे के, एंड बहुत ब्यूटीफुल है। तो आप इसे पीछे अपने ब्लाउज़ में लगवा सकते हो। तो इस तरीके का इन्होंने 80 या 90 सेंटीमीटर का ब्लाउज़ दिया है। अब यहाँ से जो है साड़ी स्टार्ट होती है, पूरी आपको सिल्क में वही साड़ी मिल जाएगी। इस साड़ी में आपको जो है हैंड हैंडमेड बॉर्डर मिल जाएगा जो कि काफ़ी खूबसूरत है। यहाँ से बताती हूँ आपको, यहाँ से इस तरीके का आपको बॉर्डर देखने को मिलेगा। ये नीचे आएगा आपकी साड़ी में कहीं कहीं पे इस तरीके का, कितना प्यारा लग रहा है ना, बिल्कुल अलग है। जैसा आप जैसे आ, क्या बताऊं, जैसे आप बुटीक से स्टिच करवाते हो कोई चीज़, तो उस तरीके की है ये वाली साड़ी। बहुत अमेजिंग साड़ी है। एंड ये आपके नीचे की साइड आएगा, ऊपर से साड़ी बिल्कुल आपको प्लेन मिल जाएगी इस तरीके की। नीचे की साइड आपको ये बॉर्डर देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी खूबसूरत है। मल्टी कलर में साड़ी है। यहाँ से जो है आपका आंचल स्टार्ट होता है ये वाला, और आंचल पे आपको पूरे पे इस तरीके का ये लेस देखने को मिल जाएगी, लटकन देखने को मिल जाएगी। पहनने के बाद बहुत खूबसूरत लगेगी ये वाली साड़ी। और ये इन्होंने इसका आंचल दिया है, आंचल पे भी लटकन दी हुई है जो कि काफ़ी खूबसूरत लग रहे हैं। टसल्स दोनों साइड, पूरी कलरफुल साड़ी है। शायद इसमें एक कलर और अवेलेबल है रेड वाला, पर मुझे ये वाला कलर का कॉम्बिनेशन ज़्यादा पसंद था। पिंक, येलो, ऑरेंज, कुछ मिक्स में कलर मिले हैं, बहुत ब्यूटीफुल लग रही है। इन अफोर्डेबल प्राइस में भी है, डिज़ाइनर साड़ी है तो डेफिनेटली इतनी थोड़ी तो कॉस्टली आती है, बाकी उतनी नहीं है। अगर आप बुटीक से भी इसे स्टिच मतलब बनवाते हो ऐसी साड़ी तो काफ़ी सारे पैसे ले लेती है वो, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छी है। तो इस तरीके की 5.5 मीटर की आपको ये साड़ी मिल जाएगी और 80 सेंटीमीटर का आपको ये ब्लाउज मिलेगा। नेक्स्ट लहंगा मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये अभी अभी नया आया है जाटकी पे और मैंने अभी तक इसे खोल के नहीं देखा है। अब खोल के बताती हूँ आपके सामने ही, मैं इसकी अनबॉक्सिंग करती हूँ कि कैसा निकला है। तो ये वाला जो लहंगा है ब्राउन कलर कॉफ़ी शेड में आपको मिल जाएगा बेसिकली। एक सेकेंड, तो ये जो लहंगे हैं पूरे रैप होके आते हैं, अच्छे से दुपट्टे में रैप होके आते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको इसका दुपट्टा बताती हूँ कि दुपट्टा इन्होंने कैसा दिया है। साइड में इमेज लगा दूंगी कौन सा वाला लहंगा है। ये पूरा एम्ब्रॉयडरी और जरी का काम किया गया है। नेट का आपको दुपट्टा मिल जाएगा, चारों तरफ ये बॉर्डर देखने को मिल जाएगा, सीक्वेंस है, जरी का काम है। इस तरीके से कॉफ़ी शेड में आपको ये दुपट्टा मिलेगा, पूरा सवा दो मीटर का काम आप देख सकते हो, काफ़ी नीटली इन्होंने किया हुआ है। और ये इन्होंने इसमें ब्लाउज दिया है जो कि काफ़ी अच्छा है, अटैच आएगा आपको ये इसमें दुपट्टे में 80 या 90 सेंटीमीटर का ब्लाउज है कॉफ़ी शेड में। एंड इस पे पूरे पे जो है गोल्डन काम किया हुआ है, गोल्डन सिल्वर इस तरीके का आपको मिल जाएगा स्क्वायर शेप में। तो क्वालिटी काफ़ी अच्छी है लहंगे, मतलब ब्लाउज की भी दुपट्टे की भी, डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। ये वाला लहंगा अगर कॉफ़ी शेड में कोई लहंगा परचेज करना चाहते हो, ये भी अभी न्यू आया है बिल्कुल जाटकी पे, और प्राइस के अकॉर्डिंग क्वालिटी बहुत अच्छी है। ये जो ब्लाउज है आपके एक्सल और डबल एक्सल साइज में भी आराम से आ जाएगा। इसका जो है लहंगा आपको पूरा कॉफ़ी शेड में मिलेगा। जिन्हें डार्क कलर पहनना पसंद है, सिंगल कलर में लेना चाहते हैं इन कॉफ़ी शेड तो ले सकते हैं। पूरा ये जरी के काम वाला एम्ब्रॉयडर्ड सीक्वेंस का लहंगा है। क्वालिटी आप देख सकते हो बहुत अच्छी है, बहुत ज़्यादा हैवी है, पूरा नेट का लहंगा मिल जाएगा। वेस्ट की मैं बात करती हूँ तो अप टू 44 है, यानी कि एक्सल डबल एक्सल साइज में भी आराम से आ जाएगा। ये पूरा लहंगा आपको इस तरीके का मिलेगा, इस तरीके का। फ्लेयर इसका 4 मीटर का है। काम आप देख सकते हो, पास से दिखाती हूँ पूरा कितना नीटली किया हुआ है एम्ब्रॉयडरी गोल्डन थ्रेड से पूरे जरी की। और इसमें जो है अंदर इन्होंने can can दी हुई है, हार्ड एंड सॉफ्ट दोनों, तो आपको अलग से लगवाने की ज़रूरत नहीं है। इस तरीके की आपको can can देखने को मिल जाएगी इसमें। और इनर इन्होंने अंदर लगाया हुआ है लाइनिंग भी साटिन की। फ्लेयर काफ़ी अच्छा आएगा, इन अफोर्डेबल प्राइस बहुत अच्छा है, लेंथ काफ़ी अच्छी है। और ये वाला लहंगा जो है डबल एक्सेल साइज तक आराम से आ जाएगा, डेफिनेटली परचेज कर सकते हो। इस लहंगा मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये है मतलब ये इस तरीके का लहंगा है। ये आपको पिंक कलर में आपको ये वाला लहंगा मिलेगा। ये वाला लहंगा भी मैंने खोल के नहीं देखा है, आपके सामने ही अनबॉक्सिंग कर रही हूँ इस लहंगे की भी कि कैसा निकलता है। पूरा मिरर वर्क में ये वाला लहंगा है, तो जो मिरर वाला लहंगा परचेज करना चाहते हैं वो उस अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मिरर वर्क के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है ये वाला लहंगा। तो सबसे पहले मैं आपको इसका ब्लाउज़ दिखाती हूँ। इसका ब्लाउज़ आपको इस तरीके का गोल्डन ब्लाउज़, हैवी ब्लाउज़ देखने को मिलेगा। गोल्डन कलर का इन्होंने इसमें कपड़ा दिया हुआ है, 80 या 90 सेंटीमीटर का। ये इन्होंने फ्रंट वाले पोर्शन के लिए दिया हुआ है, पूरे पे जरी एम्ब्रॉयडरी सीक्वेंस का काम किया हुआ है। प्लस इसमें जो मिरर्स लगाए हुए हैं वो रियल मिरर है, प्लास्टिक मिरर नहीं है, रियल मिरर है। इस तरीके के आपको मिरर देखने को मिल जाएंगे। पूरा 90 सेंटीमीटर का फैब्रिक है सिल्क का, जो कि आपके एक्सल और डबल एक्सल साइज में भी आराम से आ जाएगा। तो इस तरीके का इन्होंने इसके लिए फैब्रिक दिया है। अब आपको मैं लहंगा बताती हूँ। इसका लहंगा भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत सा है।
इस तरीके का आपको ये वाला लहंगा देखने को मिल जाएगा। पूरा मिरर वाला लहंगा है, तो जो अगर मिरर वाला लहंगा परचेज करना चाहते हो डेफिनेटली इस लहंगे को कर सकते हो। क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है और पूरे पे आप देख सकते हो इस तरीके के मिरर्स देखने को मिल जाएंगे, सारे रियल मिरर है। ऊपर जो है फॉइल लगाया हुआ है एंड ये इसकी वेस्ट साइज़ है जो कि आपके अप टू 44 है, एक्सल डबल एक्सल साइज़ तक आराम से आ जाएगी। बीच बीच में एम्ब्रॉयडरी भी की हुई है, ये वाली एम्ब्रॉयडरी है, यहाँ पे जरी का काम किया हुआ है। नीचे आपको फिर आप बॉर्डर देखोगे तो फुल सीक्वेंस फुल मिरर देखने को मिलेगा इस तरीके का। तो ये डार्क जो पिंक मर्जेंटा कलर आता है उसमें आपको ये वाला लहंगा मिल जाएगा। बहुत ही खूबसूरत लहंगा है और क्वालिटी भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। फुल एम्ब्रॉयडर्ड लहंगा है, इसमें अंदर की साइड इन्होंने लाइनिंग लगाई हुई है, प्लस can can लगाई हुई है। नीचे आपको अलग से लगवाने की ज़रूरत नहीं है, बस आप लाओ और पहनो, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। डबल एक्सेल साइज़ तक आराम से आ जाएगा। लेंथ भी काफ़ी अच्छी है, फिनिशिंग क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, मिरर्स अच्छे से लगाए हुए हैं, बिल्कुल भी हट नहीं रहे हैं, उस अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। तो इस तरीके का आपको ये वाला लहंगा मिल जाएगा। अब जो इसका दुपट्टा है वो बहुत सुंदर इसका कलर कॉम्बिनेशन है लहंगे का, यानी कि जो गोल्डन कलर का ब्लाउज है, मर्जेंटा कलर का लहंगा है और साथ में बेबी पिंक कलर का इन्होंने दुपट्टा दिया है। फुल मिरर्स लगाए हुए हैं, आप साइड में बॉर्डर देख सकते हो दुपट्टे में इस तरीके के। हाँ, इस वाले ये वाले जो मिरर है ना, इसमें ये वाले प्लास्टिक मिरर है, वो वाले रियल मिरर थे ब्लाउज में और लहंगे में। दुपट्टे में इन्होंने प्लास्टिक मिरर लगाए हुए हैं, बॉर्डर मिल जाएगा आपको। यहाँ पे एम्ब्रॉयडरी की हुई है और सवा दो मीटर का दुपट्टा है। चौड़ाई भी आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी है। लास्ट वन लहंगा शेयर कर रही हूँ, ये ऐसे पीच कलर में लहंगा है, इसको भी मैंने खोल के नहीं देखा है। ये फुल नेट का लहंगा है। हम्म, वो वाला जो लहंगा था मैं उसका फैब्रिक बताना भूल गई, पिंक वाले का, वो जॉर्जेट फैब्रिक में था। ये पूरा नेट में आपको मिल जाएगा पूरा लहंगा। आप खोल के बताती हूँ कैसा है ये वाला लहंगा। तो सबसे पहले मैं आपको इसका लहंगा ही बता देती हूँ कि इस तरीके का आपको ये वाला लहंगा देखने को मिलेगा। बहुत हैवी है, जो हैवी लहंगा परचेज करना चाहते हैं फुल भरा भरा उस टाइप ये वाला कर सकते हो आप। देखो फुल जो है प्लास्टिक मिरर लगाए हुए हैं, प्लास्टिक मिरर नहीं है सॉरी, रियल मिरर है सारे। ये जो है जरी का काम किया गया है गोल्डन थ्रेड से और सीक्वेंस लगाए हुए हैं, प्लस मिरर्स लगाए हुए हैं। पास से दिखाती हूँ, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बहुत नीटली है एंड पीच कलर में आपको ये पूरा मिलेगा लहंगा। अब जो वेस्ट साइज़ है इसकी वो आप देख लो, अप टू 42 है, यानी कि एक्सल डबल एक्सल साइज में भी आराम से आ जाएगा। ऊपर वाला जो पार्ट है पूरा आपको मिरर का मिलेगा एंड नीचे आपको एक फुल एम्ब्रॉयडरी मिल जाएगी थ्रेड से। अंदर can can लगाई हुई है, कैनवास लगाया हुआ है, आपको कुछ भी लगवाने की ज़रूरत नहीं है। अंदर लाइनिंग लगाई हुई है, उस अकॉर्डिंग भी काफ़ी अच्छा है और क्वालिटी अच्छी है। In affordable price XL double XL size में भी आराम से आ जाएगा। वेडिंग के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है, इंगेजमेंट लुक के अकॉर्डिंग लाइट कलर परचेज करना चाहते हो डेफिनेटली ये वाला परचेज कर सकते हो। बहुत ज़्यादा अमेजिंग लहंगा है। तो इसका ब्लाउज़ है वो मैं बताती हूँ आपको। इस तरीके का आपको ये वाला ब्लाउज़ मिल जाएगा गोल्डन में ही, सिल्क में, और ये इन्होंने इसका हैवी सा ब्लाउज़ दिया हुआ है जो कि काफ़ी अच्छा है। फुल इन्होंने जो है रियल मिरर लगाए हुए हैं, जरी का काम है, हैवी ब्लाउज़ इन्होंने इसमें दिया हुआ है।
अब इसका दुपट्टा हम्म, ये इसका फ्रंट पार्ट है और बैक में इन्होंने बिल्कुल प्लेन दिया हुआ है, जॉर्जेट का कपड़ा, मतलब पूरा एक मीटर का आपको ब्लाउज पीस मिल जाएगा जो कि आपके डबल एक्सेल साइज तक आराम से आ जाएगा। अब बात करते हैं दुपट्टे की। दुपट्टा भी काफ़ी हैवी है, मतलब अच्छा है। बॉर्डर आप देख सकते हो, इस तरीके का बॉर्डर मिल जाएगा। फुल एम्ब्रॉयडर्ड दुपट्टा है। लेंथ इसकी सवा दो मीटर है। नेट में आपको दुपट्टा मिल जाएगा। चौड़ाई आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी है। तो टोटल मिला के पूरा लहंगा इन अफोर्डेबल प्राइस काफ़ी हैवी है, इंगेजमेंट लुक के अकॉर्डिंग काफ़ी अच्छा है। सभी के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में मिल जाएंगे। तो गाइस I hope आपको आज का ये कलेक्शन पसंद आया होगा। और कुछ zatki से देखना चाहते हैं कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और इनमें से सबसे ज़्यादा क्या अच्छा लगा, फाइव चीज़ आपके साथ शेयर की है, फाइव प्रोडक्ट्स, उनमें सबसे ज़्यादा क्या अच्छा लगा डेफिनेटली मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, जिससे मुझे भी पता चले आपको सबसे ज़्यादा क्या अच्छा लगा। तो अब मैं आपसे मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.